मुख्यमंद्री योगी आधित्यनाद के नितरत में स्वास्त सुविधाओं के मामले में शुक्रवार को उत्तर प्रदेश ने बड़ी उपलब्धी हासिल की है अब उत्तर प्रदेश देश का पहला राच हो गया है जहां 5 कड़ोर आयुष्मान कार्ड बन चुके हैं साथी आनिराज्यों के तुलना में सबसे अधिक आयुष्मान कार्ड बनाने के रिकॉर्ड को भी उत्तर प्रदेश ने बरकरा रखा है CM योगी की मनशा है कि UP का प्रतेग व्यक्ति स्वस्त एवं निरोगी रहे इसके लिए वो अधिकारियों को हर जरूरत मंद व्यक्ति का प्राथमिक्ता के आधार पर आईश्मान कार्ड बनाने का निर्देश देते रहते हैं इसी का परिणाम है कि आज उत्तर प्रतेश में हर गरीव और वंचित व्यक्ति भी प्राइवेट अस्पताल में अपना उपचार करा पा रहा है उत्तर प्रतेश में अब तक 5,17,920 आईश्मान कार्ड बनाए जा चुके हैं वहीं प्रदेश के 74,38,204 लोगों को इस योजना का लाब मिल चुका है प्रदेश में कुल 3,716 अस्पताल इस योजना के अंतरगत इन पैनल है आईश्मान भारत योजना के तहत प्रदेश में अब तक कुल 3,48,252 हेल्थ क्लेम किये जा चुके हैं जिसमें से 3,27,537 लोगों का क्लेम निस्तारित हो चुका हैं इसी तरह से प्रदेश में 92,48 प्रदीशत क्लेम का निस्तारण किया जा चुका है प्रभू श्री राम के नगरी आयोध्या जनपद में अब तक 8,37,700 लाव हर्थियों में आईश्मान कार्ड वितरित किये जा चुके हैं इस योजना का लाव जनपद के 19 नीजी अस्पताल और 16 सरकारी अस्पताल दे रहे हैं अयोध्या में इस योजना के तहट पंचायत सहायक काटिदार एवं आशा कारे करतियों द्वारा घर घर जाकर PMJY मुबाइल एप के माध्यम से कार्ड बनाए जा रहे हैं इसके अलावा गाउं के ग्राम पंचायत भवन पर भी पात्र लावारतियों के आईश्मान काट बन रहे हैं और इन सभी कामों के साथ उत्तर प्रदेश ने नया मुकाम हासल कर लिया है उत्तर प्रदेश ऐसा पहला देश का राज बन गया है जहां पर पांच करोर लोग आईशमान भारती योजना का लाव उठा रहे हैं